नमस्कार आप लाइफ सिटीज देख रहे हैं मैं हूँ अक्षे आनन बिहार में जिस तरह से बारिश हो रही है इससे अब जनजीवन भारी रूप से अस्त व्यस्त होता जा रहा है राजधानी पटना का हाल इतना बुरा है कि कई सारे इलाके पानी में डूब चुके हैं एस्क्यू किया जा रहा है जेसीवी की मदद से इंडियरेफ की टीम लगिया है कंकडबाग के घरों में पानी जमा है और लोगों को परेशानिया तो हो ही रही है साथ साथ इस बारिश ने व्यापारियों का भी भारी नुकसान किया है हम आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं ह थुआ मार्केट के एक रेमंट्स शोरूम की जहां पर आप देखिये किस तरह शोरूम में पानी भर गया है और शोरूम में रखे वो तमाम सूट्स शर्ट्स जो कुछ भी वहां बेचे जाने थे वहां बिक्री होते थे वो सब पानी में डूब चुके हैं इससे व्यापार भरा है एक तस्वीर जो हम तक पहुची है वो हम आपको दिखा रहे हैं और पूरे पटना में अलग अलग जगहां का ऐसा ही हाल है पानी ने घरों को दुकानों को सब को अपने आगोश में ले लिया है और अब लोगों को भारी मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है इसक इच अलर्ड भी लगातार जारी हो रहा है मौसम विभाग जो है वो भी बारिश रुकने की किसी संभावनाओं का जिक्र नहीं कर रहा है तस्वीर लगातार हम आपके सामने रख रहे हैं अगले दो दिन भी बारिश होने की बात है बारिश होने का अलर्ट दिखलाया जा र रहा है क्या सरकार क्या नगर निगम सब दफ्तरों में पानी भरा है विधान सभा भी जलमग्द है मंत्रियों के आवास में भी ठेहुने तक पानी लगा है पूरा गांधी मैदान मानो एक समंदर जैसा दिख रहा है और हर तरफ हर तस्वीर ऐसी ही है पटना में कभी दीरे अभी तेज बारिश लगातार हो रही है रहत के कोई उपाए नहीं हो पा रहे हैं फिलाल इंडियारेफ जो है वो बचाओ में लगा है लेकिन वाटर को शेहर से बाहर कैसे निकाला जाए वैकूएशन प्लैन क्या है सरकार ढूंडने में लगी है आप लाइप सिटीज के सा कि म allá रखैंग लाख दे प्लैन के संही है को